हेलो फ्रेंज आज मैं आपको 2013 की एक रियल लाइफ स्टोरी पर बेस्ट वे बैक होम ये मूवे एक्स्प्राइब करने वाला हूँ इस मूवे में एक मदर एक अलग कंट्री में अरेस्ट हो जाती है इसमें जो crime क्या होता है यह जाने अंजाने में इससे हो जाता है अब यह family क्या करेंगे अब हम इस movie में देखेंगे तो चलिए यह शुरू करते है movie स्टार्ट होती है और यून हमें Paris airport पर दीखती है अब इसकी backstory हम देखेंगे हमें हमारे दो man character दिखते है यून और जॉंग यून wife है और जॉंग उसका husband है ये दोनों एक car repairing shop चलाते है यून भी आज गाड़ी को कुछ साफ कर रही होती है तो भी एक spider उसे दिखता है उसका husband उसे बुलाता है तो ये spider मर जाता है आज उसके husband के बहुत सारे friends आने वाले होती है ये कहती है कि मैंने आज spider को मार दिया है ये आप शुगो ने आज उन्हें आने से मना कर दो husband कहता है कि इसा कुछ भी नहीं होता मेरे जो friends है ये मेरे family की तरह है ये कभी भी आजा सकते है कोई हमें problem ने आएगा ये इनकी conversation चल रही होती है तो ये मुन्दो आजाता है मुन्दो वही friends में से एक है जो इन से मिलने आले वाला था मुन्दो बहुत दिनों से गार था वो कहा था क्या कर रहा था किसी को कुछ भी पता नहीं है रात में जब ये डिनर कर रहे होते है तो और दो friend आते है इन friends में से एक business man होता है एक computer की shop चलाता है और एक मुन्दो होता है एक दूसरे से अपना हाल चाल पुछते मुन्दों को पूछने पर कि वो क्या करता है एक story make up कर देता है इसने sona find किया है और पिछले तीन सानों से वो यही था जो business friend friend होता है उसे जब पुछा जाता है तो कहता है यॉन और जॉंग इन दोनों मझे बहुत हेल्प के हैं मेरे business को लेकर इनिवे जैसे मैं stand हो चुका हूँ और तीसरा जो friend है एक computer center चलाता है इस रात इन सब friend की reunion हो जाती है नेक्स दिन जैसे एक family के morning routine होती है वैसे इनकी routine चलती है यॉन अपने बेटी के health बना थी है और आप वो school जाने वाले होती है जब जॉन और डॉटर ये दोनों घर से बाहर चले जाते है और यॉन अकेली होती है तभी business man friend वहाता है ये यॉन से खाना मांगता है और कहता है कि बहुत दिन हो चुके है मैं तुमारे हाथ का खाना है नहीं खाया था इसलिए मुझे याद आ गई और मैं आ गया यॉन भी उससे जादा कुछ नहीं पुछती है रात में पुलिस को इसी business man friend की body मिलती है इसने suicide कर ली होती है इस पर बहुत जादा debt हो जाती है और ये सहन नहीं कर पाता इसके बाद जॉन और यॉन को बैंक में बुला जाता है बैंक वाले उससे कहते हैं कि तुम पर 200,000 डॉलर्स का लोन है एक्चुल में जो business man friend था इसने लोन लिया था एस अ गैरेंटी जॉन ने इसके लिए साइन की थी पर जॉन ने सिर्फ 50,000 डॉलर्स के लिए ये साइन दी थी इसे पता ही नहीं था कि 200,000 डॉलर्स है अब ये दोनों बहुत ही जादा टरवल में आ जाते हैं जिस हाउस में हो रहते थे इस हाउस को उन्हें सेल करना पड़ता है अब ये भी लोन बहुत है तो एक छोटे से घर में जाकर रेंट पे उन्हें रहना पड़ता है इनकी financial situation बहुत ही खरा होती है तो इनके friend मुंदो के पास वाते है इसने कहा था इसे goldmine मिली है तो इसके पास पैसे होंगे ऐसा होने लगता है जब इन मुंदो के पास आता है तो मुंदो केहता है कि उन्हें बहुत सारे पैसे दे सकता हो 4000 डॉलर सिर्फ 3 दिनों के काम के लिए यह हो उन्हें deal दे रहा होता है यह काम जब उन्हें समझाता है तो यह होता है एक airport पर जाना है और अपने luggage में बहुत सारा सामार रगना है उन्हें कहता है कि एक stone से जो तुमें import करके लाने है बस 3 दिनों में तुम वापस आ जाओगे और 4000 डॉलर्स तुमारे हो जाएंगे यह उन्हें को यह बहुत ही suspicious लगता है जांक कहता है कि इस पर सोचकर में तुमें बताऊंगा जब रात होती है तो मुंदों से जांक बात कर रहा होता है यह उन्हें से कह रहे होती है कि एक काम तुमें नहीं करना चाहिए पर जांक उसकी मानने नहीं वाला होता बहुत जादा लोन उस पर होता है और एक ऐसे pay करेगा यह बहुत बड़ा problem होता है जब यह बात कर रहे होते हैं तब जांक को पता चलता है कि इस काम के लिए सिर्फ लेडिज लगने वाली है जांक यह काम नहीं कर सकता तो यह बहुत जादा disappointed हो जाता है अब जिस नए घर में वो पहुच चुके है तो इसकी जो landlord है यह उन्हें अब डाट रही होती है बहुत दिनों से इन्होंने रेंड भी नहीं दिया होता अब दो-तिन दिन गुजर जाते हैं जो अब घर पर ही नहीं आता continuously वो काम कर रहाता है यानि कि बहुत सारे पैसे वो ला सके डाक्टर यून से पुछती है कि फादर का है पर इसके पास जादा कुछ आंसरस नहीं होते अब यून को महसूस होता है कितनी बड़ी प्रॉलम उन्हें आ चुकी है फिर वो मुंदो को कॉल लगाती है वो कहती है कि इस काम के लिए मैं रेडी हूँ अपने बेटी को वो बाजार में लेकर जाती है घर आते वक्ट एक टॉइ के शौब में डॉटर रुखती है इसे एक बड़ी सी डॉल चाही होती है पर यून के पास इतने पैसे नहीं होते तो एक छोटी सी डॉल उसे ले लेती है डॉर्टर को कोल लग रहा होता है तो अपने कंदे पर यून उसे बिठा लेती है उससे कहती कि थोड़े दिन तक मैं यहाँ से बाहर जाने वाल हूँ तुम्हें अच्छे से रहना है सब इंस्ट्रक्शन उसे देगर वो चली जाती है जौंग जब घर पर आता है उसे फ्रीज के उपर नोट मिलती है यह थोड़े दुनों के लिए बाहर जा रही हूँ यून ने अपनी डॉर्डर को उसके एंड के यहाँ छोड़ा हूँ होता है मुवी के फर्स में हमने देखा था कि यून एरपोर्ट पर पकड़ी जा चुकी है अब यही वो सीन है और उसका लगेज पकड़ा जाता है जब यह चेक किया जाता है तो उसमें बहुत सारी कोकेन होती है 150 मिलियन यूरो की यह कोकेन होती है मुदो ने उसे बताया था कि अगर वो पकड़ी गई तो कस्टम वालों को पैसे दे देना पर यह यहाँ काम नहीं करता यह उसने जुट बोला था उसे अब जेल में डाल दिया जाता है मुदो की जे गर्फरेन होती है यह भी पकड़ी जाती है इसे भी जेल में डाल दिया जाता है अब जॉट को इस सब इंसिटन के बारे में पता चल चुका है यह पुलिस के पास आता है उन्हें कहता है कि उसे पता ही नहीं था उसे लगा था कि यह स्टोन से अगर उसे पता होता कि यह कोकेन है तो यह कभी भी नहीं करती पुलिस कहती है कि हमें सिर्फ मुंदों को पकड़ना है अगर हो पकड़ा गया और उसने टेस्टिमोनी दे दी तो मारी वाइफ फ्री हो जाएगी कोई प्रावलम नहीं आएगा जादे जादे वो जौंग को अपनी पी करने के लिए बोलते है इस पर भी पुलिस को शक होता है यह भी अपनी वाइफ को एक काम करवा सकता है इसलिए इसको भी पी सैंपल और हैर सैंपल देना पड़ता है डॉटर अपनी मदर उससे देखने रही तो उसे बहुत ही परिशान करती है जौंग उस पर चिर जाता है वो उसे बहुत बुरा लगता है मुंदू की जी गर्फरंट जो पकड़ी जा चुकी होती है वो as a suspicions पकड़ी जा चुकी होती है इसके पास कोकेन नहीं होता तो जो छोड़ दिया जाता है Korean Embassy से आई हुई एक लेड़ी वा होती है यून उसे पूछती है कि ये क्या हो रहा है उसे अपने husband को call करना है ये भी उसे बताती है ये बहुत strict होती है और कहती है ये French Embassy के काम करती हो तुम जब prison में पहुँचा होगी तब later लिखना जो अग पुलिस के पास आया हुआ होता है और Korean Embassy को ये सब inform किया जाता है पुलिस officerों से खेता है थोड़े दिनों बाद तुम Embassy को call करना ये जो सब matter है इसे वो देख लेंगे अब हमें Korean Embassy का office दिखाय जाता है यहाँ पर ये जो सब matter हुआ है एक boss को एक employee समझा रहा होता है boss उसे खेता है कि ये जो सब हुआ है ये हमारी लिए disgrace है इस पर वो जादा ध्यान नहीं देने वाले होते है ये जो employee होता है इसका नाम Dayune होता है अब हमें दिखता है कि Dayune Paris में आ चुका है और June से वो मिलता है उसे कुछ paper sign करने के लिए बोलता है टूदबरश वगरा कुछ सामन उसे दे कर जाता है June कहती है कि मुझे मेरे husband से बात करनी है Dayune कहता है कि French law बहुत ही कड़क है तुम उने husband से बात नहीं कर पाओगी जब तुम prison में जाओगी तब ही तुम later लिख पाओगी ये बहुत येडगड़ा रहे होती है तो prison guard को इस पर दया आ जाती है इसे call करने के लिए वो permission दे देता है जब ए call लगाती है तो जौग busy होता है जो करजा उसे लिए होता है ये उसे चुकता करना पढ़ रहा है तो इसके calls उसे आने लग जाते है last chance में यून को call लग जाता है वो जौग से पुछती है कि इतना time क्यों लगा दिया जौग कहता है कि ऐसे तुम कैसे चली गई थी क्या हुआ था ये सब उसे बुछता है यून को अपनी daughter से बात करना पाता है इंगी बीटी car में होती है और ये रस्ते के एक side पर होता है ये भागते भागते वहा जाता है पर यून का time खतम हो जाता है वो अपनी daughter से बात नहीं कर पाती है नेज़ दिन मुंदो की girlfriend कोरिया में आ जाती है वो पुलिस station में होती है तो जौंग भी वहाता है उसे बुछता है कि तुम कैसे आगे और कैसे यून वहाँ है वो बहात ही उस पर चिट गयाता है पुलिस officer कहता है कि इंवेस station चल रही है तुम इसमें ज़्यादा interfere मत करो यून ज़्यादा ही आवाज उठाता है तो वो कहता है कि तुमने एक गुनेकार से शादी की थी इसमें हमारा कोई दोश नहीं है तुम किसी को भी ब्लेम नहीं कर सकते उसे वाहा से जाने के लिए बोलता है तो मुन्दो की गल्फरेंड भी आती है मुन्दो की गल्फरेंड उसे कहती है तैवान नाम का एक आदमी था ये मुन्दो का बहुत अच्छा फ्रेंड था अगर तुम इसे ढून लो मुन्दो को भी तुम ढून सकते हो अब थोड़े दिन हो जाते है तो जॉंग कोरियन एंबसी को कॉल लगाता है यहाँ पर देयों उससे बात कर रहाता है देयोंग इसे कहता है कि यह जो क्राइब हुआ है इसकी हेरिंग होने में चार मंद लगेंगे यॉंग उसे भुचता है कि तब तक के लिए मैं क्या कर सकता हूँ दे यॉंग से कहता है कि अच्छा सा एक lawyer ढूंड़ो, इसके लिए भी बहुत सारे पैसे अब यॉंग को लगेंगे दे यॉंग अपने officer के पास आता है, वो कहता है कि अगर हमने petition sign की, अगर अपने France के embassy से directly बात की तो हम यह जो period है, यानि की 4 month है घटा सकते हैं, directly हम trial में जा सकते हैं, बहुत ज़्यादा इसे हो सकता है यह जो officer है, इसको इसमें involve नहीं होना, इसलिए इसको यह मना कर देता है यह जब घर पर आता है, तो उसका पुरा सावन रस्ते पर होता है, यह rain पे नहीं कर पा रहा, इसी वज़े से होता है हमें दिता है, कि यून उससे later लिख रही है, इसमें उससे पुछती है, अब तो बहुत ज़्यादा थंडी होगी उसकी daughter का खैल रखने के लिए उससे बोलता है, उससे cold हुआ है या नहीं, यह उससे पुछती है इससे कहती है कि comfortable है, इसके लिए worry करने के कोई भी ज़रूत नहीं है यून prison में होती है, तब एक guard आती है, उससे कहती है कि तुम्हारा transfer हो रहा है यून को इसकी भाषा समझ में नहीं आती, पर यहां से उससे जाना है, यह उससे पता होता है उससे पुछती है, क्या मैं Korea जा रही हूँ, Korea के prison में रहूंगी, पर यह वहां नहीं जा रही होती इसे flight से ले जाया जाता है, और island में एक jail होती है, वहां उसे transfer कर दिया जाता है यह jail बहुत ही strict होती है, यहां के guards जो होती है, यह बहुत ही जालिम होती है यून को इनकी भाषा समझ में आती, तो communication का बहुत जादा problem इसे होता है जब रात होती है, तो उसके पास guards आती है, इसे कुछ गोलिया देती है, इसे यह लेनी होती है, पर यह ले नहीं रही होती है इसे फिर यह मारते है, और जबरदस्ती यह उसे लेनी पड़ती है next thing में हम दिखता है, यह जो young है, यह मून्दो के office में आ चुका है अगर मून्दो को ढूण लेगा, तो यून की सजा कम हो सकती है, उसे सजा भी नहीं हो सकती office में जब वो आता है, तब और कुछ गुंडे वहाँ आय हुए होते है इन्हें लगता है कि मून्दो का friend है, तो इसे बहुत मारते है यौंग को फिर वो अपने बॉस के पास लेकर आते है, जो सब situation होई है यौंग उन्हें समझाता है, बॉस को बहुत ही पुरा लगता है, कि ये भी उनके जैसा ही है ये जो गैंग्स्टर बॉस है, इसके भी पैसे लेकर मून्दो भाग चुका था जौंग से किता है, कि मुन्दो को तुम्हें भी ढूड़ना है और मुझे भी ढूड़ना है हम दोना एक साथ काम कर सकते हैं, परियर गैंग्स्टर उसके इंसल्ट करकर उसे घर वेज़ देता है जौंग पर बहुत सारा लोन अभी है, तो उसे बहुत ज़ादा काम करना पड़ता है उसके डॉटर का खयाल अच्छे से नहीं रख पाएगा, तो डॉटर की जो एंड होती है, वह चोड़कर उसे चला जाता है यून को जेल में बहुत ही तकलिफ होती है, यह जो खाना खारी होती है, यह दूसरी इनमेट्स इसका खाना सब चीन लेती है रात में फ्लोर पर जो बेड़क्रम्स पड़े हुए होती है, यह खाकर वो सो जाती है जो हम मुंदो के ओफिस में गया था, बहुत सारी रिसिप्ट वहाँ से उसने लाई है एक एक रिसिप्ट को वो कॉल करता है, उसे कुछ ना कुछ तो इविडेंस चाही होता है, उसे कुछ ना कुछ तो पता चाही होता है कि मुंदो कहा है ये बहुत सारी जगह लगाता है और तैवांग और मुंदो इन दोनों का पता डूनता है एक watch की shop में एक call लगती है मुंदो जहा है ये इने पता है जोंग फिर इस shop में जाता है shop में जाने के बाद मुंदो के नाम के जो घड़िया होती है यह उससी दिखाई जाती है इस शौप के बीछे मुंदो का सब ओपरेशन चलता है और मुंदो के मिलने का यह कीवर्ड होता है जोंग को इन वाचेस में से एक वाच चूस करना पड़ेगा और जो दुकान दारे इससे पदा चल जाएगा कि क्या काम मुंदो के पास इसका है जोंग को यह समझ में नहीं आता तो वह वहाँ से चला जाता है पुलिसेस पर बिलिव नहीं करती जो इंस्पेक्टर होता है वो कहता है यह सब तुम कहानिया मना रहे हो इससे अंडरग्राउंड ओपरेशन्स वेगरा ऐसा कुछ भी नहीं होता अपने कलिक को यह सब बताता है और यह दोनों हस्ते है बातो बातो में तैवां का नाम भी जोंग ने बताया होता है यह पुलिस ओफिसर अपने कलिक को यह बताता है कलिक को कलिक होता है, वो खहता है कि ये most wanted है, इनकी list पर तैवांग होता है, जब जॉंग इस shop के बाहर होता है, तो तैवांग उसे देखता है, ये इसके पास से ही जाता है, इसके पीछे भागता है, पर ये कुछ धोड़ने पाता है, नेक सिन में यून की जेला में दिखाई होती है, ये American जब मार खा रही थी, तो उसका एक कीचन नीचे गिर गया था, इसमें ये American और उसकी मदर का फोटो था, ये फिर ये कीचन उसे देती है, उसे कही थी है, कि मैं भी मदर हूँ, मुझे पता है कि तुम केसे महसूस कर रही हो, पर तुमें रोना नहीं है, और त है, गैंक्सटर को पता देता है, ये लिटर जॉंग को मिल जाते है, अब जो लेटर में का एड्रेस है, ये अलग है, जॉंग जो होता है, ये computer center चलाने वाला जो friend है, इसकी computer center में आप रह रहा होता है, अपने friend को कहता है, ये जो location है, प्लीज इसका पता करो, जॉंग फिर यह लेटर पढ़ता है इस लेटर में यूंग कहती है कि मैं पैरिस में थी वो बहुत ही कोल्ड था और अब मैं ट्रॉपिकल आईलर्ड में आ चुकी हूँ यहाँ बहुत ही गर्मी होती है मेरे पास जाधा पैसे नहीं है कि मैं तुम्हें लेटर लिख सकूँ थोड़े से पै यह बहुत ही जाता है वहाँ कि जो लेडी होती है वो उसे कहती है कि यह शिप करने में 20 days लग जाएंगे यह बहुत ही जाधा time है तो यह उसे suggest करती है कि अगर तुम Korean embassy से यह शिप करोगे तो यह बहुत ही fast चला जाएगा अब next scene में हम दिखता है कि जो gangster था उसे तैवान क को है यह पता चल चुका है जोंग को भी call आ जाता है और वह जहा होता है यहाँ चले जाते है तैवान को BM को बहुत ही मारने लग जाते क 152 पुलिस आती है और उसे पुछताच गरने लग जाते है जॉंग भी भाता है तो उससे देख करो सप्राइस्टो दे गैंग्स्टर यॉंग से बात करता है उससे कहता है कि तुम जो आप लड़ाई लड़ रहे हो इसमें पर्सिस्टन होना बहुत ही जादा इंपोर्टन्ट है कभी भी हार मत मानना यह कहिकर वो चला जाता है यॉंग फिर कोरियन एंपरसी को कॉल लगाता है उन्हें कहता है कि मनी ट्रांस्पर मुझे करना है अगर आपके ध्रू में करूंगा तो यह बहुत ही फास्ट हो जाएगा यहाँ पर देयांग उससे कुछ अच्छे से आंसर नहीं करता वो कहता है कि क्या हमें यही काम है तुमारी वाइफ एक फेलन है एक डिस्ग्रेस है इस कंट्री के लिए हम इसे जाधा कुछ मदद नहीं कर सकते यॉंग के हेरिंग होने वाली है या नहीं इसके पहले उसका इंटर्वी होता है कुछ नए इविडनस अकर होंगे तो उसकी डिफेंडर्ड जच को बताती है यॉंग यहाँ कुछे बोलने बाती है क्योंकि इसे फ्रेंच भी नहीं आ थी और इंग्लिज भी उसे अच्छी नहीं आ थी अब इसकी जो हीरिंग है और चार मैने के लिए पॉस्पन हो जाती है यह बाहर आकर अपने आटर्वने से कहती है कि कितना डाइम लग सकता है अपनी तुटक भाशा में ही इससे सब कुछ बोल रही होती है वो कहती है कि तुमारा ड्रक्स का कैसे दो साल तक लग सकते है सिर्फ तुमारा ट्रायल स्टार्ट होने में यह बहुती डिसेपॉइंटे होती है अब जो पुलिस है इसने मूंदो को ढून लिया है जॉंग भात है और सब जबब पढ़ता है से कहता है तुम ऐसा कैसे कर सकते हो पुलिस जॉंग को समझाती है कि तुमारे लिए इंपोर्टन्ट है अगर इसने सही से गवाई देती कि यॉंग को पता ही नहीं था कि उस बैग में क्या था तो यॉंग छुट सकती है यॉंग भी फिर उसे पैर से समझाता है जॉंग का लिटर यॉंग को मिलता है इसमें इसकी बीटी की फोटो थी है ये देखकर और रोन ले रचाती है जॉंग कहता है कि हम दोनों ठीक है हमारे बारे में तुम कोई भी चिंदा करने की ज़रूरत नहीं है तुम सिर्फ अपना खयाल रखना जो सब हुआ है ये मेरा ही फॉल्ट है इसके लिए मैं बहुत ही गिल्टी महसूस करता हूँ हम गिवप नहीं करने वाले हम होप रखेंगे कि तुम जल से जल यहां से भार आ जाओगी अब इंगे जो डॉटर है ये ज़रा बड़ी होने लग गई है तो यूंग अपने लेटर में लिखती है कि उसकी फोटो मुझे भेज़ दो अगर मैं उसके बड़े के लिए वापस नहीं आ सके तो उसे पाक में लेकर जाना वो अपने बेटी को लिखती है ये बहुत सारी पढ़ाई करना और फादर को जादा तकलिफ मत देना अब यूंग जो है अब प्रिजर में अच्छे से गुल मिल चुकी है उसकी आफ्रेंड भी बन चुकी है तो अब इसे जादा कुछ प्रॉलम नहीं आ रहा है यूंग को जर्ज के सामने प्रॉलम आता है क्योंकि वहाँ ट्रांसलेटर ही नहीं होता जो कोरियन में बात कर सके और क्या हो रहा है यह सब यूंग को समझा सके यह सब प्रॉलम वह लेटर में लिखती है जोंग फिर कोरियन अंबेसी को कॉल करता है वो कहता है कि ट्रांसलेटर वहाँ क्यों नहीं है देउन केता है कि बहुत ही remote facility में है यहाँ पर हम किसी को पर नहीं भेश सकते हैं अगर भेजा जाए तो बहुत जादा खर्चा आजाएगा यह हम taxpayer के money से कैसे ले सकते हैं पहले हमारा budget इतना कम है और अगर तुमारे wife पर हमने खर्चा कर दिया तो लोग हमें क्या कहेंगे हम क्राइम के लिए confess कर लेता है और यह भी बता देता है कि यून की इसमें कुछ भी गलती नहीं थी जाँग कोट्रूम में पुछता है कि अब क्या process होगी वहाँ का lawyer उसे कहता है कि जो भी transcript इस courtroom की है वो अब हम Korean embassy को send करेंगे यह French की embassy को translate करकर send करेंगे और इसके बाद यू से जल वहाँ से बाहर आ सकेगी यून के लिए translator मिलने ही पा रहा तो जॉंग अपने friend को लगा कर internet पर message भेजता है अगर कोई Korean फ्रांस में रह रहा होगा तो उसे ही message मिल सकता है यह जो अब transcript है जो Korean embassy को French embassy को भेजने है इसका काम start हो जाता है इसमें दो मेने लग जाते है इ इसे बहुत ही घटी answer देता है Korean embassy में एक बड़ा officer आने वाला होता है इस दिन उनके office में बहुत ज़्यादा strictly सब लोग काम कर रहे होते हैं इस office में जो मैस होती है यह देयून देखता है देयॉंग सब को कहता है कि officer आएगा और हम अगर ऐसे दिखेंगे यह हमारी reputation के लिए जो paperwork खराब है जो इनने नहीं लगने वाला इसको shred करते है इसी shredding के files में वो चली गई होती है इस translation की papers को वो shred कर लेते है यह उनको judge के सामने फिर से hearing होती है जो Korean embassy है उसने paperwork sending नहीं किया है तो फिर से चार मेने के लिए उसका trial postpone हो जाता है यह समझ में नहीं पाती है यह हो अब उसे रखने वाला होता है जो उनकी बेटी का बर्डे आ जाता है उसे पाक में ले जाता है इस दिन उसे ज़्यादा को चो तकलिफ नहीं देती है यह उनको jail की गाड़ी में से ले जा रहा होता है तब यह गाड़ी रूख जाती है जो इसे जबरदस्ती करकर इसे intimate होन यह Caribbean Sea होता है जोंग जो होता है यह अपना सामान देख रहा होता है अमने पुराने यादे वो फिल से जी रहा होता है इसमें उसे Caribbean Sea का एक पॉम्प्रेट दिखता है यून और जोंग ने डिसाड़ी किया था कि वो अपनी 10th anniversary पर इस island पर आएंगे Caribbean उनने देखना था अब मैं दिखता है कि जोंग और उसकी बेटी अच्छे से अपने रूटिन में घुल मिल चुके है यून की बेटी को यूंग की अब जादे याद नहीं आती यून भागने वाली थी इसलिए उसे काल कोट्री में डाल दिया जाता है अब यून का ट्रा सी के आगे वो कार्डबोर्ज लेकर खड़ा हो जाता है वो ट्राय करता है कि कोई उसे नोटिस कर ले पर एक कोई नोटिस नहीं कर पाता जोंग को जो इंटरनेट याफ़ वाला फ्रेंड होता है यह सब वो इंटरनेट पर डाल देते है इससे गोरियान एंबसी बर करता है तो तुम मेडिटेशन करो इस रूम में तुम यही कर सकती हो बहुत यह लाबर्वा उसे आंसर देते है और थोड़े पैसे देखर वहास ही चले जाते है यून यह पैसे फिर से उन्हें पार्सल कर देती है यून जब सुनती है कि बहुत सारे साल उसे यहा रहना उसे पुछती है कि वह कैसी है उसकी फ्रेंड भी उसे आवास देती है कि वह ठीक है यून के बारे में वह पुछती है फिर यह सी के पास आ जाती है अपने लेटर में लिखती है कि हम 10th anniversary पर यहां आने वाले थे मैं यह विश्च करती थी मैं कितनी गलत थी मुझे लगता ह यह एक बुरे सपने में हूँ तुम दोनों यानि कि जॉंग और उसकी बेटी यह बहुत ही सफर कर रहे है यह मैं सहन नहीं कर सकती अपने आपका तुम खयाल रखना यह स्लेटर में लिखती है यानि कि इसके बाद वो सुसाइट करने का अटेंट करती है इसे होस्पिटर म पर इसे मिलता है वो कहता है यह उसे तुमारी वाइफ पर स्टोरी करनी है हम उसे मिलने के लिए फ्रांस जाने वाले है क्या तुम हमारे साथ आओगे जॉंग को बहुत ही अच्छा लगता है जॉंग फ्रांस आ जाता है और यून से मिलता है यह एक दूसरे को हग करते है और रोनने लग जाते है यह उन विलिव नहीं कर पाती है कि यह सचमुच में घर आया है जॉंग अपने बेटी की वीडियो उसे दिखाता है अब जॉंग ने इससे मिल लिया है तो अब इससे फिर से घर जाना पड़ेगा इन्हें एक दूसरे को छोड़ने में बहुत यह तकलिफ होती है पर इन्हें अब जाना पड़ता है जो सब रिपोर्टर है और जॉंग यह सब कोरियन एमबसी आ जाते है उनसे सवाल पूछन थी यहां में इंटरनेट पर मिली है पर तुमने कुछ दखर ही नहीं ली थी यह उन्हें बहुत जादा ब्लेम कर रहे होते है यह फिर इन्हें पेपर के बारे में पूछते है कि तुम्हें फ्रांस को कुछ पेपर भेजने थे वो तुमने क्यों नहीं बेजे है यह बहुत कहता है कि हमने तो भेजे थे और फ्रांस का जो सिस्टम है यह बहुत ही घटिया है यह पेपर गुम कर दी हो गए जोंग को इन पर पिलिव नहीं होता है तो इसके कुछ रिसिप्ट होगी यह बहुत उस पर चीर जाता है और खेता है कि अफकोस हमारे पास रिसिप्ट है यह रिसिप्ट ढूडने लग जाते है पर इन रिसिप्ट कहीं भी नहीं मिलती है जोंग फिर देवंग पर चपक जाता है उसे मानने ही कोशिश करता है यह सिच्वेशन जरा कंट्रोर करते है यून ने इन पेपर के बारे में जोंग को बताय था इसी वज़े से यह सब हुआ ह तो अब यह जो कोरियन एंबसी के बास वगरा है यह यून से मिलने के लिए आती है यह कहते है यह तुम्हारे यह वज़े से यह सब हो रहा है तुम एक क्रिमिनल हो और हम जैसे इमानदार ओफिसर्स को यह सब जहिलना पड़ रहा है तुम्हें क्या लगता है कि अगर तु तुम्हारे होप है यह सब तुम छोड़ दो यूंग बहुत ही रोने लग जाती है यह जोंग को कॉल करती है और कैसे मैं होप छोड़ सकती हूं यही तो मेरे लिए लास्ट चांस है जोंग उसे कहता है कि अवी भी खतम नहीं हुआ है हम और भी लड़ने वाले हैं जो होते हैं बहुत कुछ हलचल मत जाती है इसके बाद सब पर प्रेशर आ जाता है जो डॉकुमेंट्स थे जो कोईरिन आमबसी ने डॉकुमेंट्स नहीं भेजी थे अब फ्रांस के पास आ चुकी होते है यूंग को एक अच्छा सा लॉयर मिल जाता है इसकी हीरिंग अब जाता है कि इसको पता ही नहीं था कि इसके पास डॉक से इसकी गवाई हो जाने के बाद जज अब फैसला सुनाने वाला होता है जज यूं से पूछता है कि क्या तुम्हीं कुछ बोलना है यूं खड़ी हो जाती है वो कहती है कि हा मैं गिल्टी हूँ थोड़े से पैसो के मैंने काम किया था पर यह जो सब हो रहा है इसके सजा मेरी फैमिले भूगद रही है इसे घर जाना है यह वो जोच को कहती है मेरी बीटी चार साल की थी पर अब वो छे साल की हो चुकी है अपनी मदर के बिना उसे जीना पड़ रहा है मुझे फ्लीज घर जाने तो यह अपील जौंग उसे मिलता है अपने बेटी से वो मिलती है उसकी बेटी उसे identify नहीं कर पाती है इसका जो चेहरा होता है यह भूल चुकी होती है यह डर रही होती है तो जौंग उसे कहता है कि मदर के पास जाओ यूंग की बेटी उसे पुछती है कि क्या तु मेरी ही मदर हो यह फ थे सब को भार बूलाता है, एक एक कैमेरा वो लाता है, एक फैमिली फोटो लेने वाले होते तब जॉण बने performances cell एक एक तो यह जोड़ाता है। तुम्हारी वाइफ घर पर आने वाली है, जॉण को इस पर घुसा आता है पर वो इस पर ध्याण ने देता। camera on करता है और family photo में आ जाता है और एक smile करते हुए एक बड़ी आसी हो फोटो निकालते है इनकी family अब फिर से बन चुकी है यही movie खतम हो जाती है इसके बाद end credits में हमें पता चलता है कि इन दोनों को और एक बेटी हुई थी एक happy life यह सब जी रहे है हमारे life में हमारी situation कितनी भ खराव हो पर फिर भी हमें give up नहीं करना है इतने भी बुरे दिन हमें आ जाए पर फिर भी हम इसे adjust कर सकते है इन बुरे दिनों से हम बाहर आ सकते है जो कुछ हमें चाहिए इसके लिए हमें कभी भी give up नहीं करना है इसी अच्छे से message के साथ यह movie end हो जाती है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी movies लेकर आता रहता हूँ तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और bell notification आइकोन भी दबा दीजे यानि कि आपको सब movies मिलती रहे हम यह से मिलेंगे एक नई movie के साथ तब तक के लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखें